Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is SAHIL MALIK, your host and your vet. तो गाइस आज हम बात करेंगे चेरी आईज के बारे में। तो गाइस चेरी आईज का मतलब क्या होता है? Prolapse of third eyelid gland. अब इसका मतलब क्या होता है? प्रोलैप्स का मतलब coming out of some part, यानी जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी एक फोटोग्राफ नजर आ रही होगी, एक जो आईज का जो पार्ट है वो आपको बाहर निकला हुआ नजर आ रहा है। तो गाइस ये क्या है? ये है थर्ड आईलिड। अब गाइस हमारे डॉग की बॉडी के अंदर, डॉग की आईज के अंदर आईलिड पाई जाती है। अब जो आईलिड पाई जाएगी तो वो बेसिकली जो लोअर जो आईलिड होती है उसके इनसाइड एक एक्स्ट्रा आपको आईलिड देखने को मिलेगी, वो होती है थर्ड आईलिड। अब गाइस जो थर्ड आईलिड वहां पे प्रेजेंट होती है उसी के बिहाफ पे हम वहां पे बोल सकते हैं कि वहां पे एक मेम्ब्रेन होती है, निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन। तो बेसिकली अगर मैं इस थर्ड आईलिड का आपको फंक्शन बताऊं तो इसका काम होता है प्रोटेक्शन का, because जो वो थर्ड आईलिड जब बन रही है तो वहां पे एक निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन पाई जाती है जो आपके डॉग की आईज में अगर डर्ट जा रही है, यानी डस्ट के पार्टिकल्स वगैरह जा रहे हैं, कोई पोलन ग्रेन्स वगैरह जा रहा है, या कोई भी अदर फॉरेन एलिमेंट अगर आपके डॉग की आईज के अंदर जा रहा है तो आपके डॉग की आईज को प्रोटेक्ट करेगी निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन। अब गाइज मैंने जैसे डेफिनेशन बताई थी उसमें एक पॉइंट बताया था कि इसमें एक ग्लैंड होता है। अब गाइज वो जो ग्लैंड होता है उसका मेन पार्ट काम यही होता है कि वो एक टीयर की एक फिल्म जनरेट कर देता है डॉग की आईज के ऊपर, जिससे आपके डॉग की आईज प्रोटेक्टिव रहती है। अगर कुछ ऐसा रीजन हो जाए, इंजरी हो जाए किसी तरह की फाइटिंग के दौरान या अगर हंटिंग के दौरान आपका आपके डॉग को अगर इन्फेक्शन हो जाए डॉग की आईज में, किसी भी तरह के बहुत सारे रीजन हो सकते हैं। अगर वो किसी तरह से जो मैंने आपको ग्लैंड बताया अगर वो पूप आउट हो जाए तो गाइज हम उसको चेरी आईज बोलते हैं। मैं आशा करूंगा जितना अभी मैंने बोला है आपको समझ में आ गया होगा। अब गाइज मैं बात करता हूं इसके रीजन की। रीजन गाइज सबसे पहला रीजन, मेन रीजन तो यही है, हमारे डॉग की आईज के अंदर कुछ टिश्यूज पाए जाते हैं। अब वो टिश्यूज क्या करेंगे, उस थर्ड आईलिड को पकड़ के रखते हैं ताकि वो बाहर ना चली जाए। लेकिन अगर एक्सटर्नल किसी तरह की कोई इंजरी हो जाती है जिसकी वजह से वो जो टिश्यू है अगर वो टूट जाता है या वो वीक पड़ जाता है तो गाइस क्या होता है, जो निक्टिटेटिंग मेम्ब्रेन होती है प्रोट्रूड हो जाती है बाहर की तरफ, जैसा कि आपको स्क्रीन पे भी नजर आ रहा होगा। इससे क्या हुआ, डॉग की आईज का एक आपको उभार देखने को मिलेगा। अब गाइस मेन रीजन और भी हो सकते हैं, कुछ इन्फेक्शन होता है आपके डॉग की आईज के अंदर, और मेन एक रीजन ये हो सकता है कि इसमें जेनेटिक्स भी देखी गई है, यानी अगर मदर फादर को कहीं ऐसी स्टेज पे आके प्रॉब्लम आई है तो बेबीज को भी ये प्रॉब्लम आ सकती है। आगे गाइस एक और सबसे इंपॉर्टेंट जो है इन्फ्लामेशन फ्रॉम एन इंजरी। अगर गाइस कोई एक्सटर्नल इंजरी हुई है तो उससे भी आपके डॉग को इन्फ्लामेशन वहां पे हो सकती है। अगर इन्फ्लामेशन है तो भी गाइस आपके डॉग को ये जो चेरी आई नामक एक बीमारी है वो भी हो सकती है। और गाइस अगर आपका डॉग स्ट्रेस में है या किसी तरह का कोई इसे शौक लग गया है या उसको ओवर एक्साइटेड रहता है, यानी वो ओवर एक्साइटमेंट हो गई है उसको, तो भी उसको आपको देखने को मिलेगा चेरी आई के सिम्टम्स। ये बेसिकली रीजन है, ठीक है। अब आएंगे कारण।
कारण ध्यान देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, बिकॉज कारण अगर आपको पता होंगे तो आप घर रहते ही डायग्नोस कर सकते हो और सिम्टम से पता कर सकते हो कि यार मेरे डॉग को ये बीमारी आई कैसे है, ठीक है, कहाँ कैसे हुई है, मेरे डॉग में क्या सिम्टम नजर आ रहे हैं, क्या प्रिवेंशन है, तो कंप्लीटली आपको पता चल जाएगा और ये पता भी होना चाहिए। अब मैं बात करता हूँ सिम्टम्स की। पहला सिम्टम है गाइज, आपको अपने डॉग की आईज जो है डिस्प्लेस नजर आएगी, यानी वो एक पोजीशन पे नहीं नजर आएगी। आपको इसमें स्क्विंटिंग ऑफ आईज देखने को मिलेगा। स्क्विंटिंग ऑफ आईज का मतलब क्या होता है, यानी एक ही पोजीशन पे आपको आईज कई टाइम तक मिलेगी, या वन टाइम पे अगर आप देखोगे तो एक आईज जो है उसी पोजीशन पे आपको देखने को मिलेगी, यानी उसमें कोई भी मूवमेंट नहीं होगी। आगे जो आता है आपको वहां पे रेडनेस नजर आएगी, आपको इंपेयर्ड विजन देगा, देख, देखने को मिलेगा। बेसिकली आपका डॉग को चलने फिरने में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ जाएगी। साथ में ही आईज काफी ज्यादा आपको पेनफुल नजर आएगी। आपका जो डॉग है इचिंग करने की कोशिश करेगा, वहां पे इचिंग तो इसके अंदर होती ही है, कंजक्टिविटीज आपको देखने को मिलेगी। आपके जो डॉग की आईज है वो रेड भी हो सकती है, स्वेलिंग वहां पे देखने को मिलेगी, पेन वहां पे आपको देखने को मिलेगा और आपका जो डॉग पोइंग करेगा और यानी रबिंग की प्रोसेस करने की कोशिश करेगा, यानी उसको खुजाने की कोशिश करेगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने देना है। अगर उसने खुजाया तो इंजरी और ज्यादा बढ़ जाएगी। अब गाइज मैं बात करता हूं इसके प्रिवेंशन की। जो भी मैंने आपको कारण जो बताया था ना, वही इसका प्रिवेंशन है। देखो गाइज, जो आईज के जो टिश्यू होते हैं वो कैसे वेल मेंटेन्ड हो गए, अगर आप अपने डॉग की हाइट हाइट और बॉडी वेट के हिसाब से डाइट वगैरह मेंटेन करके चल रहे हो तो गाइज आपके डॉग के टिश्यू भी अच्छे रहेंगे, सेल्स भी अच्छे रहेंगे, ऑर्गन भी अच्छे रहेंगे, यानी पूरा ऑर्गन सिस्टम एक बेटर वे से बना रहेगा। अगर आप एक्सटर्नल इंजरी से अपने डॉग को बचा लोगे तो ये भी एक प्रिवेंशन टिप है। आपको ध्यान देना है कि अगर आपके डॉग की आईज में किसी भी तरह का कोई भी रिएक्शन हो जा रहा है, इन्फेक्शन हो जा रहा है, तो वो नहीं होने देना। अगर होता है तो इमीडिएटली आपको वेट के पास चले जाना है। तो बेसिक बेसिक से ये प्रिवेंशन थे। अब मैं बात करता हूं इसके Treatment की। देखो गाइज, इसका जो मेन जो Treatment है ना वो है सर्जरी। सर्जरी से ही क्या होता है, इस थर्ड आईलिड को हम निकाल सकते हैं या ये बेटर मैनेजमेंट हो सकती है। लेकिन सर्जरी से पहले हमें अपने डॉग को कुछ एनाल्जेसिक्स देने पड़ते हैं। एनाल्जेसिक्स मतलब पेन किलर हमें मेडिसिन देनी पड़ती है, कुछ एंटी इंफ्लेमेटरी मेडिसिन भी देनी पड़ती है। उसके बाद में सर्जरी ही होती है इस डिजीज की, सर्जरी ही इसका मेन एक सॉल्यूशन है। तो गाइस मैं आशा करूंगा आज की जो हमने वीडियो बनाई है आपके लिए यूजफुल रही होगी, आपको कुछ ना कुछ तो नॉलेज जरूर मिली होगी। और गाइस मैं आपको एक पॉइंट और बताऊंगा, यानी आपको एडवाइस ही दे रहा हूं, अगर आपके डॉग को ऐसा सिम्टम इनिशियल स्टेज में भी देखने को मिल रहा है तो इमीडिएटली आप अपने नियर बाय वेट के पास चले जाना, वहां से अच्छे से आपको डायग्नोज करवाना है, उसका एक प्रॉपर एक टाइम से प्रॉपर एक शेड्यूल से आपको Treatment करवाना है। Treatment करवाओगे तो क्योरेबल है, अगर नहीं करवाओगे तो क्योरेबल नहीं है। और 80% चांस होते हैं आपका जो डॉग की जो आईलिड है वो बच जाती है, ठीक है, सर्जरी से, यानी वो ठीक हो जाती है। तो guys thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. और प्लीज अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हो तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लो, बिकॉज हम डॉग्स और कैट से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट videos आपके सामने लाते रहते हैं। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।